अमशंद दर्ती के विशय में किसी फरिष्टे में बहुत कुछ सुन रखा था और एक दिन धर्ती और मानों को देखने वो इस तरह ध्राम पर उत्रा हर चीज ने उसे आश्चरिय चकित किया यहां का सूरच यहां का चंद्रमा यहां के जील जरने यहां की नदिया सब कुछ यहां के परवत त्रिप्त हो गया एक दिन की छुटी उसने मांगे थी मनुष्य को देखा मनुष्य के रिधे में जो संगीत है उसको सुना उसके चेतना में जो गीत है उसको सुना और वो फरिश्टा बहुत खुश हुआ शाम हो गई घर जाने का समय था और जाते जाते उसने सोचा क्यों न अन्तिम प्रस्थान से पहले किसी को कुछ दे कर जाओं और जब उसने सोचा ही था तो देखा सामने से चार व्यक्ति आ रहे है और संयोक से और संजोक से वो चारो ही अध्यात्मिक साधक थे वो फरिष्टा उनके सम्मुक प्रकट होता है और कहता है कि मैं कुछ देना चाहता हूँ आपकी जो इच्छा है वो मांगो पहला मनुश्य पहला साधक कहता है जब से इश्वर के मार्क पर चला हूँ और जब से इश्वर की खोच कर रहा हूँ तब से जीवन में बस एक ही चीज़ है संगर्ष संगर्ष और संगर्ष मुझे श्यांती चाहिए परिष्टा कहता है पर क्या संगर्ष ही जीवन नहीं क्या जीवन का ही एक नाम संगर्ष नहीं वो कहता है नहीं मैं कुछ नहीं जोना चाहता अगर तुम कुछ देना चाहते हो तो मुझे परम श्यांती तो फरिष्टा कहता है ततास तू और दूर किसी वन में घास में वो व्यक्ति एक गाय बन जाता है एक दम शांत घास चरता हो फरिष्टा दूसरे व्यक्ति की ओर देखता है और उसको पूछता है तुम्हे क्या चाहिए वो कहता है मैं कितना वासनाओ से और इच्छाओ से और त्रिष्णाओ से और काम से भरा हुआ हो मुझे एक दम पवित्र बना दो संपूर्न पवित्र फरिष्टा कहता है पर क्या इनी इच्छाओ से इनी वासनाओ से लड़ते लड़ते ही तुम्हें उस पवित्रता की यवस्था को नहीं पाना वह व्यक्ति कहता है Mehrin मुझे अभी अभी पवित्र बनना है फरिष्था कहता है ततास्तू और एक भव्य मंदिर की संगमर्वर की वो मूर्थी बन जाता है एकदम प्योर वो फरिष्टा तीसरे वेक्ति की ओर देखता है को जाता है तुम्हें क्या चाहिए वो कहता है पर्फेक्शन परंदू वो फरिष्टा कहता है परंदू पर्फेक्शन तो एक मंजिल है तुम्हें प्रैतन से पानी है वो कहता है नहीं मुझे अभी के अभी पर्फेक्ट बना दो एप्सलूटली पर्फेक्शन और अगले एक्शन वो गायब हो जाता है क्योंकि इस संसार में पर्फेक्ट वस्तु कुछ है ही नहीं अब फरिष्टा जरा सा उदास हो गया है मनुश्य की जो उसने महिमा सुनी थी उस महिमा को थोड़ी सी ठेस पहुची है और चाउथे व्यक्टी की तरफ वो फरिष्टा देखता है और कहता है तुम्हें क्या चाहिए? वो कहता है मुझे कुछ नहीं चाहिए नथिंग एट आउड वो फरिष्टा केते है कुछ भी नहीं केते है कुछ नहीं मैं जो हूँ वही मनुश्य रहना चाहता हूँ वो फरिष्टा खुश हो जाता है उसको गले लगाता है और वो व्यक्ति नाशता हुआ और गाता हुआ और जूमता हुआ अपनी मस्ती में मगन वहां से निकल जाता है योगी की ये परिवाशा है उसे कुछ भी नहीं चाहिए वांट जितनी कम सुख उतना ज्यादा चाहना है जितनी अधिक सुख उतना कम कहानी यहीं नहीं रुकती फरिष्टा वापस पहुचता है भगवान के पास भगवान कहता है तुम्हें इतनी लेट क्यों गया वाप बिती सुनाता है और फिर भगवान उस फरिष्टे से कहते हो अब मैं तुमको पूशता हूँ तुम्हारी कोई इच्छा है क्या तुम कुछ बनना चाहते हो क्या और वो फरिष्टा कहता है हाँ मुझे वो चवथा वाला मनुश्य बना दो धर्ती पर भेज कर और वो धर्ती पर आ जाता है योगी वो जो फरिष्टा भी चाहे कि हम उस चेसा बने जो देवताय भी इर्शा करे कि हमें भी ऐसा बनना है तो मनुश्य इतिहास में सर्वोच्च पर दुपाने वाला सर्वोच्च स्थिती को उपलब्द करने वाला मनुश्य चेतना की सर्वोच्टम सर्वोच्च जो शिकर है वो है आदी देव वो है आदी ब्रह्मा उसने जो कुछ किया अपने पुर्शार्ट से किया वो संपूर्ण इसलिए नहीं बना कि उसमें भगवान आये वो संपूर्ण तब बना उस समय जब भगवान उसमें नहीं है और वो पुर्शार्ट कर रहा है उसका भी अपना एक संघर्ष है उसका भी अपना एक उसकी भी अपनी एक यात्रा है वो भी अपनी यात्रा कर रहा है और उस यात्रा को करते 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 पुर्शार्ट से प्रेम करते करते हैं और अपनी कमियों को निकालते हैं निकालते हैं उसने संपूर नवस्था को पाया तो आज की मुर्ली कौन से दिन पर है अठरा जनवरी 1991 कौन सा साल चालू है ये कौन सा साल चालू है 91 विश्व धरातल पर क्या हो रहा है कुछ तो बहुत महत्वपूर्ण हो रहा है ऐसा महत्वपूर्ण जो की शायद विश्व इतियास में पहली बार टीवी पर प्रसारित हो रहा है एक एक घड़ना का प्रसारण इतना लाइव टेलिकास्ट आज तक कोई घड़ना का नहीं हुआ जितना उस समय हुआ और उसकी चर्चा पूरी मुर्ली में है कौन सी घड़ना थे गल्फ वार कुवेट वार इराक वार ऑगस्ट में चलू हुआ नाइंटी में फरवरी तक चला नाइंटी वन तक मुर्ली है अट्रा जन्वरी की और ये कैसा वार था टीवी पर लाइब टेली कास्ट कहा मिसाइल गीरा कहा बॉम गीरा कब क्या हुआ एक एक दिन का लाइब टेली कास्ट सबसे ज़्यादा विवर्शिप सारी दुनिया देख रही थी और वार भी तना खतरनाक था इराक एक तरफ और पैटीज देश एक तरफ जोर्ज बुश सद्दाम हुसेइन क्योंकि एराक ने कुवेट पर कब्जा कर लिया जिसे कुवेट वार भी कहते है गल्फ वार भी कहते है पर्शियन वार भी कहते है तो विश्व में ऐसी हलचल चालू है अब तक वार हुए पर उनका टीवी पर प्रसारन नहीं हुआ ये वार था जिसका लाइव टेलिकास्ट चालू था एक एक दिन की घटना का इसके लिए सारे विश्व में क्या थी हलचल और ऐसे समय पर ये मुर्ली चल रही है इसलिए इस मुर्ली में एक विशेश संदेश भी है बाबा का सेवा केंद्रो पर क्या करो तपस्य भटी क्यों करो क्योंकि आत्माए अशान्त है प्रेयर कर रही है तुम शान्ति की किरने फैलाओ ये सहयोग दो विश्व को तो क्या कहा आज की मुर्ली में बाबा ने कौन किसको देख रहा है समर्थ किसको देख रहा है स्मृति स्वरूप बच्चों को स्मृति के पाच अर्थ बताए है या काम जो स्मृति के साथ करना है पहला अपनी स्मृतियों को रिवाइज करो ब्रह्मा को याद करते हो पर ब्रह्मा ने जिन चीजों की याद दिलाए उनको भी याद करो तो पहला काम रिविजन और यह foundation है अगर revise ही नहीं करो तो आगे का काम नहीं होगा इसके लिए ब्राम्हन जीवन की चितनी इस्मृतिया है बावा ने कहा list बनाओ नाम, रूप गुन, करतव, यो, देश इन पाच चीजों से बाप का परिचे देते हो अब वैसे ही स्वैम का परिचे नाम क्या है मेरा क्या क्या नाम है रूप कौन कौन से है गुन कौन कौन से है करतव यो कौन कौन से है देश तो सबसे पहला काम भक्ती में है सिम्रन ग्यान में है स्मृति भक्ती में है समाजाना समाना ज्यान में है समान भक्ति में है ब्रह्मा अतीत है ज्यान में ब्रह्मा वर्तमान वो कहते हैं ब्रह्मा हो गया उसने ये किया ऐसा किया वैसा किया हम क्या कहते हैं वो साथ है ब्रह्माओं के लिए ब्रह्मा प्रेजेंटेंस है संसार के लिए ब्रह्मा पास्टेंस है वो अब है और अंत तक ब्रामनों की पालना ब्रह्मा से ही होगी ब्रह्मा ही निमित है इसलिए नाम है ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमार तो सबसे पहला स्मृति के साथ क्या काम करना है रिविजिन याद करना है कौन मिला क्या मिला अपने ही नाम याद करना है बैठकर मैं कौन नाम रूप मेरा रूप क्या मेरे गुन क्या मेरे कर्तब या क्या मेरा देश कौन सा ये हमारे रहने का स्थान नहीं है हमारे रहने का समय यहां का पूरा हो चुका है इस संसार में है परन्तु यहां जैसे नहीं है निमित मात्र करतव्य कर रहे है परन्तु अंदर से अना सक्त है, detached दूसरा realize स्मृति अर्थात realization, स्मृति अर्थात अनुभो, स्मृति अर्थात अनुभूति, केवल repeat नहीं करना है, केवल revise नहीं करना है, परन्तु उसके आगे की step क्या है, अनुभो नूरे रतन अर्थात क्या, बाप के नैनो का नूर कितना महत्वपूर्ण हो हम stage पर है, सारे विश्व की नजर हम पर है आगे कहा है न, चैतन्य चित्र हो तुम कौन हो चैतन्य चित्र अनुभाव और अनुभाव अगर चाहिए तो अनुभाव बलिदान मांगता है, त्याग मांगता है भोग विलास में डुबा हुआ व्यक्ती अनुभाव नहीं कर सकता क्योंकि भोग विलास ज्ञान का शत्रू है जिसका शरीर सैयम मित है इंद्रिय सैयमित है आखे जिवां, कान त्वचा, सारे इंद्रियों को मुर्ली में कहा ना मास्चर सर्वेशक्तिवान हो ओर्डर करो सीट पर बैठ कर कि अनुभाव क्या क्या बाधा है अनुभाव में उस एक एक बाधा को अपने मार्क से हटा देना है यदि व्यर्थ है तो अज़त को यदि कोई कर दो अधार कर दो और उस जमें हमारे लिए वह माया है और माया से सीखना है एक बार अगर हार हो जाती है एक बार यदि जीत हो जाती है माया से तो अगली बार व्यक्ति फोड़ा कम साउधान रहता है उसको लगता है इसको मैं तो पिछली बार जीता था इस बार सहच जीत लूँगा और बिना अस्रशश्र के चला जाता है मैदान में क्योंकि उस जीत को भी बहुत समय हो गया है बीच में गया भागया है और सोचता है या भूल ही जाता है कि मैंने जीता था या ये भी भूल जाता है कि ये भी माया है और फिर से उसी माया में प्रवेश करता है और वहाँ फिर पराजित होता है पूरा पराजित तो नहीं पर अंतु संकल पर जरूर चलते है इसके लिए निरंतर सतत प्रतिपल सजक प्रतिपल सावधान कदम कदम फूक फूक के चलना है कब कौन सी माया कहां से आ जाए दाय से बाय से पीछे से आगे से पता नहीं तो दूसरा काम अनुभाव स्मृति अर्थात अनुभाव स्मृति अर्थात रियलाइजेशन तीसरा क्या करना है स्मृति का स्थिति का स्मृति का नशा हो बाबा में कहां स्मृति का क्या हो तुमको रुहानी नशा अपने आपको ही नशा चड़ाना है अपने आपको ही नशे मिलाना है जैसे दो सादू थे पूरे गाओं में गूमते हैं कहीं से उनको कुछ नहीं मिलता है और आखिर में शाम को दोनों बैठते हैं और कहते हैं कि चलो आज मानसिक भोजन कर लेते हैं मानसिक बोजन ध्यान में बैठते हैं और थोड़ी देर के बाद एक सादू दूसरा सादू चिलना आता है सहा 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 क्या हुआ बहुत तीखा लग गया मानसिक बोजन क्यों क्या खाया कड़ी पर उसमें मिर्ची थोड़ी ज़्यादा थी तुमने क्या खाया हो कहता है मैंने तो बहुत अच्छा हलॉआ खाया य। बहुत बढ़िया था मुझे तो बहुत तीखा लगा robot तुमने तीखा डाला क्यों वो कहता है क्या करो मेरे नसीब में ही नहीं है बनाने वाले कौन तुम कहां बना रहे हो मन में और दोश किसको देते हो नसीब को I am the master creator मनुष्य संकल्प की रचना है तो मेरा भाग्या मेरे हाथ में हम लिखते हैं बाग्या रोच तो नशा खुद ही खुद को नशा चड़ाना चवथा स्मृति में लवलीन हो जाओ क्या कहा है मुर्ली में बाबा ने आज स्मृति में क्या हो जाओ लवलीन खो जाओ इतना डूब जाओ उसमे और डूबने के लिए समय चाहिए और डूबने के लिए वही चिंतन वही विचार वही बार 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 पुनरुपती चाहिए एक ही संकल्प एक ही विचार तभी उसमें डूबा जा सकता है नहीं तो नहीं डूबा जा सकता अगर कोई व्यक्ति एक ही प्रकार की किताबे पढ़ते रहे तो धीरे धीरे उन किताबों का उस पर असर हो जाते है अगर वो केवल फाइटिंग की किताबे पढ़ते रहे दिन रात तो एक समय आएगा कि तलवार उठाई लेगा और निकल पढ़ेगा दुश्मरों से लड़ाई करने डॉन क्यूटी फ्रेंच में एक पात्र है बड़ा प्रसिद्ध वो पुराने जमानों के राजाओं की किताबे पढ़ते रहता दिन रात दस भिस तीस साल तक और फिर एक दिन उसको ऐसा नशा चड़ जाता है कि मैं ही वो राजा हूँ और पूरा अपना ड्रेस बनाता है और तलवार और अपने साथी भी एक ले लेता है कमांडर, हिंचीफ और उसको लेके घुमता है कॉमेडी सीरियल है बच्चों का परंतू दिखाया है जहां देखो वहां लड़ाई करना चालू करता है वहाँ पर भेड चल रही है उसको लगता है दुश्मन है और जाकर आकरमन करता है कई जाड है कई हवाई, पंका है उसको जाके बौर करता है उसको चोटे लगती है तो दिखाया गया कि एक व्यक्ति दिन रात जब एक ही चीज पढ़ते रहता है पढ़ते रहता है तो धीरे धीरे वो पात्र उसके मस्तिश में गुल जाता है और वो वैसे ही करने लगता है अगर ये संसार में हो सकता है तो इधर भी हो सकता है दिन रात अगर कोई इसी नशे में रहे और डूबा रहे तो नशा कम ही नहीं होगा फिर और पाच्वा स्मृति स्वरूप, embodiment उसका स्वरूप बन जाना तो स्मृति का revision स्मृति का realization, स्मृति का नशा स्मृति में खो जाना, डूब जाना वही चिंतन बार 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 अलग अलग धंग से एक ही तरीके से नहीं अलग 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 धंग से तो कुछ तो होगा change तो स्मृति के विशे में ऐसी पाँछ बाते कही है और वो दूसरी पाँच बाते बाबा हमको क्या याद दिला रहे है नाम तुम कौन रूप तुम्हारा रूप क्या गुन तुम्हारे गुन क्या करतब या क्या और लास्ट देश घर जाना है अधिकारी बनकर स्वर्ग में आने की हिम्मत और यहीं पर कौन सी कला संगम युक पर वो लोग एक कला सिखाते है बाबा दूसरी कला सिखाते है कौन सी दुनिया की लोग कौन सी कला में माहिर है माहिर यह सिखाते है मरने की और यहां बाबा सदा खुश रहने की वैसे तो मरने की कला भी सिखाते है पर आज के मुली में मरने की कला तो ज़्यादा सिखाते है सदा खुश किसी को लाटरी लगती है तो कितना खुश हो जाता है और तुम को क्या लगी है कितनी बड़ी लोट्री लगी है एकान तुम्हें बैठ कर ये याद करना मुझे बावा ने क्या क्या टाइटल दिये नाम क्या है मेरा रूप क्या है क्या ये शरीर मेरा रूप है या कुछ और क्या इसी में अटका हुआ हूँ या इससे परे भी कोई सत्य है गुन मेरे गुन क्या है वर्तमान में निगेटिविटी दिख रही है परंतु ये वास्तव में मेरे गुन नहीं है ये उपर उपर के है थोपे हुए है बॉरोड है, लिये हुए है मेरा वास्तविक रूप नहीं बाबाने का रावन की प्रॉपर्टी है तुमारी नहीं नाम, रूप, गुन, कर्तव्य कर्तव्य क्या है? क्या कर्तव्य है? देना किसी समुद्र तक्ट पर एक बच्ची खेलते खेलते बेहोश हो पड़ती है फिर जवा होती है और एक यह नव योग आता है कहता है हटो हटो मुझे पता है कैसे करना? रिसिटेशन जो CPR करते हैं chest compression mouth to mouth breathing, वो सारी कुछ चीज़े उसमें है हटो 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 मुझे आता है सब लोग हटो और वो सब कुछ करता है और उस बच्ची को बचा लेता है सब लोग तालिया बजाते है एक बुड़ा वेक्ती भी होता है वहाँ वो दूर से देख रहा होता है और वो भी जाता है भीड में पर उसको भी वेक्ती बाजू कर देता है और वो बूड़ा वेक्ती बाजू भी हो जाता है और चुपचाप खड़े रखे देखते रहता है सब लोग तारीफ कर रहे है उस नव्यूवक की जिसने उस बच्ची को बचा लिया थोड़ी देर के बाद ये जो नव्यूवक है धूप बहुत है समुद्र तठ है वो खुद ही बेहोशो कर गिर पड़ता है और थोड़ी देर के बाद जब आग खोलता है तो देखता है वो एम्बूलेंस में है और वो ही बूड़ा वेक्ती बाजू में बैठा है उसकी नाड़ी पर हात रखे हुए और उसे पता चलता है कि ये बूड़ा वेक्ती डॉक्टर है वो वेक्ती उस डॉक्टर से कहता है उस बूड़े से कि आपने वहां क्यों नहीं बता दिया कि आप डॉक्टर है वो बूड़ा वेक्ती कहता है मैं डॉक्टर इसलिए नहीं बनाओ कि प्रसिद्धी पाऊं उस समय उस बच्ची को बचाना महत्वपूर्ण था और तुम वो काम कर रहे थे करतव्य उस समय ये था उसको बचाने का ना ही प्रसिद्धी को पाने का इसलिए तुमने जो किया अच्छा किया वो व्यक्ति कहता है वैसे तो देखा जाए आपने आज दो जीवन बचाए है तो ब्रामनों का करतव यह क्या है आत्माओं को बचाना संसार कहां डूब रहा है दुखों में संसार दुख में और हम भी दुख में चले जाए तो भगवान को नव पाने वाले भी दुखी और भगवान को पाने वाले भी दुखी और और कारणों से कौन किसको बचाएगा वो संसार के दुखों से दुखी यह पूर्शाद से दुखी दुख सेम है कारण बिनन बिनन है करतव यह और फिर देश हमें जाना है यहां का कुछ अच्छा ना लगे अध्यात्म रामायन में दिखाया है श्री राम की अवस्था राम जब अपनी शिक्षा लेकर वापस आता है वशिष्टो से ले जाते है अष्रम में रखते हैं बच्पन से और युवा होते हैं तो वापस आता है और राम देखता है सब लोग श्रिंगार कर रहे है खा रहे हैं पंच्फपकवान मिश्ठान ना वो देखकर राम को फीरा होती है अंदर का वैराग ऐसा है कि मना करता है ये सब चीजों के लिए उसे नहीं चाहिए ये reject करता है उसका mind उसका शरीर ये भोग विलास नहीं चाहिए तो ये मुर्ली का पहला भाग है यहां तक अब आते है मुर्ली के दूसरे भाग पर माया चीप्त माया जीत का जंडा कैसे लहरा है क्या क्या कहा इसके लिए क्या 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 माया जीत का जंडा कैसे लहरा है क्योंकि गल्फ वार चलू है सारा संसार हलचल में है तरही तरही आहा कार हो रहा है सारे जहां देखो वहां वही चर्चा चलू है आज इतने मरे, आज उतने मरे, आज ये मिसाइल, आज वो मिसाइल, आज यहाँ बाउम, आज वहाँ बाउम. लीडर्स की पोजिशन, एक तरफ 35 डेश, एक तरफ एक इराक, इराक की हार हुई, वो दूसरी बात. पर चर्चा चलती है, जब इस तरह की होते हैं, और भगवान क्या कह रहा है, तुम्हें मायाजीत का लंड जंड़ा, अगर अंदर लहराना है, तो सबसे पहला काम, दिल में कौन हो, दिल में साथ, बाप का, सेवा में साथ, बाप, और तीस रा, स्तिती में, स्तिती में, कुछ भी हो जाए, आश्यर्य नहीं, question mark नहीं, तो क्या हो फिर? Nothing new, जो कुछ हो रहा है, नया कुछ भी नहीं, जो घटना पहले ही हो गई है, उसकी स्मृति में लाने से, हल चल नहीं होती, जो हो रहा है, वह होना चाहिए, कितना अच्छवा, कितना, कोई modification की जरुवत नहीं है, कुछ भी छेड़ चाड़ करने की जरुवत नहीं है, जो हो रहा है, वही सत्य है, और तुम क्या करो, साक्षी होकर देखो, साक्षी बन की seat, बेफिक्र बादशा का सीहासन, nothing new की स्मृति, किस-किस में nothing new? यह चिंतन का विशे है, किस-किस में nothing new? किस में? सबसे पहला परिस्तिती है, इसमें कुछ भी नया नहीं है, जरा भी आश्चरे करने की बात नहीं है, पहला, दूसरा व्यक्ति, व्यक्ति और व्यक्ति का व्यवहार, अच्छानक मित्र शत्रु हो जाता है, शत्रु मित्र हो जाता है, यही संसार रहा है, इस संसार का कोई भरोसा नहीं है, किस पर भरोसा करें? अभी अभी दोस्त है, और अभी अभी दुश्मन, व्यक्तियों के रंग बदलते हैं, गिर्गिट की तरह, एक भगवान ही है और जो एक रसे, शुरुवात से, यह कभी बदलता है, कभी नहीं बदलता है, दूसरा, व्यक्ति और व्यक्तियों के व्यवार से आश्यर्य नहीं, अभी अभी स्तुति, अभी निंदा, अभी निंदा और फिर अग्लेक्षन, स्तुति, कोई ठीकाना नहीं है, स्तुति और निंदा का, तीसरा माया और माया के भिन्न भिन्न रूप कोई आश्चर यह नहीं नए नए तरीके से माया आती है माया में कितना creative power है एक method fail हो गई तो दूसरी method दूसरी fail तीसरी निरंतर एकांत में बैठ कर चिंतन करती है माया जो कर ब्रामनों को करना चाहिए क्योंकि माया भी मुडली सुनती है तो जो point ब्रामनों के लिए होती है माया उसको सुन लेती है और तुरंत action में लाती है बाबा ने का एकांत में जाकर ज्ञान का चिंतन करो माया तुरंत ब्राह्मनों की कमियों का चिंतन चालू करती है। इसमें पवित्रता बहुत अच्छी है। इस पर आक्रमन नहीं किया जा सकता है। और कहां। इसका अम्रित वेले को तो कोई हाथी नहीं लगा सकता। मुरली चिंतन तो दूर भागो इससे। कुछ तो होगा, कोई तो कमी होगी। हाँ, कोई इसको कुछ कहता है तो बुरा लगता है, बस इसी को पकड़ो अप। इसको रोना जल्दी आता है, बस वहीं पर पकड़ना है। और भैवित जल्दी होता है, बस इस पॉइंट को पकड़ना है। माया ने हमारी कमी और कमजोरियों पर पिएजडी कर रखी है एक एक पॉइंट का विशलेशन किया है कहां और कितने बजे और कितना देर तक माया आती है और बराबर वहां पर आक्रमान करती है अंग्रेजी में शब्द है अकिलीज हिल अकिलीज नाप का युनान में एक युवक था उसकी माँ ने बच्पन से ही उसको एड़ी में एड़ी को पकड़के जब छोटा सा बालक था एक नदी में डुबो दिया वज्रका बन गया शरीर कोई उसे मार नहीं सकता था पर वो जो एड़ी थी उसकी उतना भाग रह गया था और ट्रोजान के युद्ध में एकिलीस के शत्रूओं को वो पता चल गया कि इसकी जो एड़ी है न इस पर ही आक्रमन करना चाहिए बस वहाँ पर आक्रमन किया जाता है और हो मरता है अब तक उसे कोई हरा नहीं सकता है उसी तरह नेपोलियन नेपोलियन जब छोटा सा बालक था पालने में था उसकी दाई जो थी थोड़े देर के लिए बाहर चली गई और एक बिल्ली ने आक्रमन कर दिया कुछ हुआ नहीं डाई आ गई पर उस छोटे से बालक के मन में एक भे रह गया कौन सा बिल्लियों का नेपोलियन कभी नहीं हारा जीवन भर जीतता ही गया जीतता ही गया जीतता ही गया पुरे फ्रांस का सम्राट बन गया और अंतिम जो निरनायक युद्ध था वाटरलू का उसके दुश्मनों को पता चल गया इसको भै किस्से है? बिल्लियों से तो बीस बिल्लिया लेके आता है और युद्ध के समय नेपुलियन पर छोड़ देता है और नेपुलियन की पराचय होती है दे फॉल अफ नेपुलियन क्योंकि कमी को उसने पकड़ लिया इसलिए निरंदर अपने आपको देखते रहना कि मेरे में कौन सा पॉइंट है डूपती रग जिसको दबाते हैं यहां से आसु आते है हमने अपने नूड का रिमोट पता ने कितने लोगों के पॉकेट में डाल के रखा है वो उदर से डबाता है तो खुशी वो दूसरा उदर से डबाता है तो आसु फिर दूसरा डबाता है वापस खुश तो वापस खुश वो कहता है लो तुमारा रिमोट रखो तुम हम कहते हैं नहीं तुम ही रखो अच्छा लगता है दुखी होना भी तो अच्छा लगता है कहते हैं हम को दुख से छुड़ाओ पर सबसे गहरी आ सकती तो दुख से है दुख नहीं रहा तो बैचे नहीं होती है रोज सवा के दस लोगा के तारीफ करते रहे तारीफ करते रहे उसका कोई चिंतन नहीं, एक दिन कोई निंदा कर लेता है, दिन रात उसका चिंतन, जैसे इंतजार ही था उस निंदा का, उस दुख का, तो आसकती किसमें है, दुख में, और कहते क्या है, कि हमें दुख नहीं चाहिए, तो, नथिंग न्यू, किस से, माया, माया का कोई भी रूप आजाए, नया नहीं है, कुछ भी नया नहीं है, अगला, प्रकृति, प्रकृति में जो भी हल चलूए, आज की मुरली में गर्मी के लिए क्या कहा बाबने, क्या, गर्मी की सीजन में गर्मी होगी न, माया की सीजन में माया तो आएगी न, मार्केट किसका है, ओनर कौन है, बिजनेस किसका चल रहा है, रावन राज है, हम क्यों समझते हैं कि सब राम जैसा विवहार करे, आदर्श, सब क्यागी और तपस्वी हो जाए, ऐसा हो सकता है, नहीं हो सकता है, ए भारत के राम जगो मैं तुम्हें जगाने आया हूँ, विराम तो सोया है, रावन जगे हुए है, प्रकृती, कोई आश्चरी नहीं, बहैत गर्मी, बहुत गर्मी, उसको दोश नहीं देना ए, उसकी दिस्कसिण नहीं करते हैं बटना, उसके डिसकुशन नहीं करते हैं, आज गर्मी बहुत मुरली ख्लास चालू है ठीक है और मुरली ख्लास जैसे पूरी होती है और निकलते समय discussion कौन सी बात का होता है points का discussion होता है जो announcement हुई है उसका discussion होता है या कोई आकर discussion करता है आज का वरदान बहुत अच्छा था यह क्या कह दिया स्लोगन में बहुत ही जपरदस्ट पॉइंट थी या बहन जी ने कितनी अच्छी बात बता दी ऐसा कोई discussion करता है या कुछ और ही discussion करते है क्या करते काम पूरा हुआ चलो एक काम पूरा नव नेक्स्ट प्रकृती बहुत थंड बहुत थंड बहुत बारिश बहुत बारिश इतनी बारिश की हुए हमको यहां जाना था हमारा प्रोग्रम कैंसल हो गया यह हो गया वो हो गया ऐसा हो गया स्विकार स्विकार करना नेक्स्ट शरीर की बिमारिया बिमार्य आ जाती है तो डर जाते है दुखे हो जाते है हम देखते है फ्रैक्शर हो गया वो कहते हैं नहीं मुझे सेवा के लिए जाना है मुझे सेवा के लिए जाना है और बेचेन रहते हैं दिन रात पर उठ नहीं सकते अब जहां हो वहीं सेवा करो चुप चाप, मनसा उस fact को स्विकार कर लेना तुरंत इसको स्विकार ही नहीं करते जल्दी कि यही सत्य है कोई व्यक्त ही मर जाता है पती, पत्नी, स्विकार नहीं कर पाते कितने सालों तक कि वो चली गई वो चला गया बच्चा चला गया मानता ही नहीं मन कोविड में कितने सारे लोगों के मात, पिता, एक साथ चले गए एक साथ पहले माँ एड्मिट हुई, फिर पिता जी एड्मिट हुए और कुछी दिनों में दोनों एक साथ चले गए इतना जबरदस शॉक मन मानने कोई तैयार नहीं है दुखी रहते है उदास रहते है नींद नहीं आती है रात रात भर वह दिखते हैं उनकी यादे आती रहती है स्विकार खेल चल रहा है बाबा ने क्या कहा साक्षियो कर देखो रियल सल है रियल की समाप्ती का क्या है साधन यह तो रियल सल चालू है मौत का बादार तो गरम होना अभी बाकी है खोलसेल मौत होगा इन आखों से जो कुछ देखते हो आखों सहित कुछ भी बचेगा नहीं कुछ भी नहीं तो नथिंग न्यू किसके लिए? माया के लिए नथिंग न्यू प्रकृति के लिए नथिंग न्यू व्यक्ति के लिए नथिंग न्यू स्थान के लिए आज स्थान है कल नहीं रहेगा आज हमारी जमीन है कल हमारी नहीं रहेगी तो दुखी होगे लोग जमीन के लिए कोट के से लट रहे है 10 साल होगे, 20 साल होगे 20 साल से ग्यान योग जीरो हो चुका है और 20 साल के बाद वो जमीन मिल भी जाये, क्या करोगे उसमें वो बेचेनी के संसकार लेकर ही जमीन मिलेगी जैसे व्यक्ति के पास घर नहीं होता है अपना खुद का घर चाहिए बेचेनी इतनी बेचेनी भरी हुई है हमारा अपना घर चाहिए क्योंकि कब तक भड़े के घर से में रहेंगे पाच साल लगाता है और फिर एक दिन अपना घर बन जाता है घर तो मिल गया परणतु बेचेनी के संसकार बन चुके है नए घर में भी बेचेनी है अब बेचेनी का क्या करोगी वो तो है ही है क्योंकि it has become a संसकार इसके लिए हिसाब किताब को भी क्या समझना है कि यात्रा समझना है किसी व्यक्ति के साथ हिसाब किताब चल रहा है रोज जगड़े लोज विगन रोज कोई टांग खिशता है कोई कुछ करता है कोई कुछ करता है हम तो कुछ नहीं करते हैं कुछ दूसरे कर रहे है एक ही व्यक्ति के साथ हिसाब चल रहा है और हम दुख ही है और बाबा से योग तो है ही नहीं पर याद है बाबा इसकी transfer करतो बस यह एक ही है कुछ भी करके हम सोचते हैं कि वो पश्चाताप करेगा वो सोचता है हम पश्चाताप करेंगे जिसके लिए भी हम यह सोचते हैं कि उसको एक दिन पश्चाताप करना पड़ेगा समझ लो वो भी वही सोच रहा है क्योंकि हमारे प्रकंपन vibrations उस तक पहुँच रहे है वो भी यही सोच रहा है कि इसको पश्चाताप करना पड़ेगा तो नथिंग न्यू स्थान आज है कल नहीं है व्यक्टी आज है, कल नहीं है समय समय भी एक है समय बदलता रहता है कुछ भी स्थिर नहीं है अत्यंत दुख है आज तुरंत सुख हो जाएगा अत्यंत सुख है, दुख में परिनित होगा सुख दुख, सुख दुख हार जीत, हार जीत, हार जीत होते रहेगा, nothing new साक्षी द्रिष्टा बेफिक्र बात्षा घबराना नहीं है, घबराने का तो संकल्प में भी घबराना नहीं है तुमको आज की मुल्य में बोला न, तुमको तो संकल्प में भी घबराना नहीं है, घबराते कि वो साथ में कौन है तुम्हारे पार्टियों से मुलाकात में निश्य बुद्धी अर्थात हार हो नहीं सकती विजय ही हो बाप साथ है तो सफलता साथ है तो संसार में कौन सा वातावरन चालू है युद्ध का और बाबा ने क्या कहा अब तपस्या का प्रोग्राम बनाओ क्या करो स्वयम शांती की किरने फैलाओ आत्मा है बहुत दुखी है यदि हम शांती नहीं देंगे तो कौन देगा दादियों से कहा न कौन हो तुम देविया ब्रह्मा की इतनी पूजा नहीं होती शिव निराकार की भी नहीं मातेश्वरी भी गुप्त प्रत्यक्षे कौन है तुम देविया तुम्हारी पूजा हो रही है भक्त तुम्हें पुकार रहे है शांती दो यदि हमें दूसरों को शांती देनी है तो सबसे पहला काम हमें खुद अंदर से शांत होना होगा और जो व्यक्ति विकारों से ग्रसित है वो बेचेन होता है हमारे अंदर विकार है है या नहीं है उसका एक ही मापदंड है विकार जगते ही व्यकुलता आती है मन में विकार आया कि बाहर क्या आती है व्यकुलता बेचेन ही आती है शांत बैठे जैसे क्रोध उत्पन नहुआ व्यकुलता आती है जैसे काम का संकल पाया व्यक्ति एक जगा नहीं बैठता है कुछ तो करना है फिर उसको इर्शाई तो जिसके प्रती इर्शाई उसे गिराने का शड्यंद्र है लोभ हुआ मोह हुआ कुछ भी जगती बेचेन हो जाता है इसके उलट यदि बेचेनी है अर्थात क्या है अंदर विकार है क्या करें फिर इस बेचेनी को भी साक्षी होकर देखना है यह बेचेनी भी कोई करन्टिन्योस नहीं रहेगी अभी है चली जाएगी यह बहुत अच्छा अभ्यास है अपने मन में जो भाह उत्पन्न हो रहे है विचार एमोशन्स उनको भी दूर से देखना यह क्या है जै पर बैठते है थोड़े देर के बाद चले जाते है इसका मतलब यह नहीं कि जो भी विचारा है उसको सीधा कर्म तक लाना है रुको क्या करना उसको साक्षी होकर देखना जैसे सड़क के किनारे बैठकर अभ्यास करो सड़क के किनारे खड़े हो जाओ और देखो क्या हो र जाओ, और मन के विचारों को देखो, विचार आया, विचार गया, विचार आया, विचार गया, मैं भिन्न हूँ, राजा, ये मन मंत्री, मैं अलक, मैं साक्षी, एक अभ्यास, दूसरा, बादलों को देखो, आस्मान में बादल है, बादल आते बादल चला जाता है, आस्मान हिलता है अचल है आस्मान अचल घर चंचल घर नहीं है तीसरा नदी अगर बह रही है तरंगों को देखो या एक पत्थर डालो तालाब में क्या होता है थोड़ी देर के लिए तरंग ये उड़ती है फिर शान्त हो जाती है पर्मनेंट नहीं है उसका स्वभाव निस्तरंग जील है वैसे मन भी एक जील है जैसे ही विचार उसमें पढ़ता है तरंगे उठती है और विकार यदि पढ़ा तो जोरदार तरंगे और उसको शान्त होने के लिए टाइम लगता है कभी तो ये बड़ा गहरा बड़ी गहरी साइकलोजी है हमें स पने कमजोर हो का कब और किस समय मैं कमजोर हो जाता हूं हो सकता है अधिक तर समय तो मैं शक्तिशाली हूं पर हो सकता है चोबिस घंडे में पाँच मिनिट कोई आते है ऐसे कोई एक emotion, कोई एक व्यक्ति अचानक आ जाता है दस साल पुराना जो कभी माया थी था और अचानक सामने आ गया वही इस्तिती जो दस साल पहले थी दुख की फिर से प्रगट होती है इसलिए साक्षी भाव साक्षी होके देखना किसको देखेंगे अपने विचारों को, emotions को आ रहे, जा रहे आ रहे, जा रहे, थोड़े रुकते चले जाते सीधा act नहीं करना है और क्या कहा आज की मुर्ली में बाबा ने और क्या कहा एक तो ये भाग था, पहला भाग ब्रह्मा वाला, स्मृति का और दूसरा भाग, हल्चल में अचल कैसे रहे, स्थिर कैसे रहे, इसके अलावा दर्पन और हम, चेहरा क्या बन जाए, चित्र चेतन ने चित्र बन जाए दर्पन बन जाए, और दादी के लिए भी कहा न, अच्छा है बिमारी आई, थोड़ा सा रेस्ट और शरीर कैसा चल रहा है आदी रतनों का दुआउ से, और किस से शुभावनाओ से तो पुन्य कर्म करते जाना है, करते जाना है करते जाना है, जितने पुन्य कर्म होंगे, परिस्तितियों में काम आएंगे, जिसने हजारों आतमाओं को सुख दिया है, और उसके जीवन में अगर मायां आ जाती है, तो वो पुन्य कर्म का बल काम आता है, और और कोई विश्चिदार मित्र संबन्दी काम नहीं आते हैं, और जब परिशितिया आती है, एक अनुबह सबका होगा, हम अकेले हो जाते हैं, कोई मदद नहीं करता है, सब मतलब के साथ ही, एक वेक्ती था, दारू पिता था, एक बार चोरी करने जा रहा था, हार में फूलों का गुदस्ता था, पुल से गुजर रहा था, अच्छानक एक फूल नीचे गिरता है, तलाव में, फूल से गुजर रहा है, फूल नीचे गिरता है, वो कहते हैं, फूल तो अब गिरी गया, अब लू कैसे तो कह देता है, गोविंदा स्वाहा, डेथ होती है, उपर पहुँचता है, यह अमराज पूछता है, कोई पुन्या, मुझे तो याद नहीं, परन तो वो कहते है, लेट मी चेक, एक पुन्या तो जरूर किया है, गोविंदा है, नमाखा है, तो तुमको पाच मिनिट के लिए स्वार्ग मिलेगा, बाकी टाइम नर्क, पहले क्या चाहिए, वो कहता है स्वर्ग, स्वर्ग में पहुँचता है, और वो पहला काम क्या करता है, मुझे दो सीजर चाहिए, बड़ी-बड़ी, और जितने फूल थें वहाँ पर, एक-एक को कट करता है, गोविंदा स्वाद, गोविंदा स्वाद, गोविंदा स्वाद, पाँच मिनिट में इतना सारा कर देता है, उसका इतना पुन्य जमा होता है कि, नर्क, कैंसल, पुन्य कर्म पापो को काटते हैं, इसके लिए मदुबन में आये हो, और मदुबन में सेवाँ में आये हो, तो सोचो मैं किस की सेवा कर रहा हूँ किस की सेवा के लिए आया हूँ अपने विचारों को भावों को बहुत बहुत उचा उठा दो नविश्व की स्टेच परूँ संसार की स्रेश्टतम मातमाओं की सेवा कर रहा हूँ जिनकी मंदिरों में पूजा हो रही है, यह हनुमान बैठे है यहां, यह कनेश बैठे है यहां, यह शंकर जी बैठे है, ध्यान मगन, और देविया भी है, संतोशिमा, कालिमा, सारे मंदिर उदर खाली हो चुके, इदर बैठ गया कि, ऐसे, कैसे, कैसे, ऐसे, परिष्टा सो देवता आत्माओं का यह लक्ष है तुमारा, ऐसे, भाग्यवान के भाग्यवान, पदम भाग्यवान आत्माओं को, ऐसे, ऐसे, रिविजन करने वाली आत्माओं को, रिवाइज करने वाली आत्माओं को, रियलाइज करने वाली आत्माओं को, नशे में रहने वाली आत्माओं को, खो जाने वाली आतमाओं को मगन रहने वाली आतमाओं को ऐसे स्मृती स्वरूप आतमाओं को ऐसे समर्थ आतमाओं को ऐसे ऐसे चैतन्य चित्रों को ऐसे बेहत के वेरागी कि सिहासन पर विराजमान आतमाओं को ऐसे साक्षी दृष्टा आतमाओं को मन से भी घबराना नहीं, संकल्प में भी घबराना नहीं ऐसी आतमाओं को ऐसे भक्ती में कहते है श्री कृष्णार्पनमस्तू श्वसंकल्पमस्तू वो वेक्ती कहते है क्या करू मेरी कड़ी बनाई उसमें मिर्ची ज़्यादा पड़ गई और बनाई किसने तुमने न शिवसंकल्प तनमे मनो शिवसंकल्प मस्तू तनमे मना शिवसंकल्प उत्पन्न करो शुबसंकल्प तो ऐसे शुबसंकल्प उत्पन्न करने वाली आतमाओ को ऐसे ऐसे संकल्प की नही नही रेस्पी बनाने वाली आतमाओं को ऐसे संसार को शांती का सहयोग देने वाली आतमाओं को ऐसे शांती की किरने फैलाने वाली आतमाओं को ऐसे मास्टर सरवशक्तिवन आज की मुली में है ऐसे स्रेश्ट करतव्य करने वाली नाम, रूप करतव्य, देश को स्पृति में रखने वाली आतमाओं को ऐसे सिट में सिट रेंड सिट रहने वाली आतमाओं को ऐसे ओर्डर करने वाली शक्तियों को ओर्डर करने वाली आतमाओं को निश्य गुद्धी आतमाओं को विजयी आतमाओं को सफलता मूरता आतमाओं को ऐसे बेफिक्र बादशाहों को ऐसे पैसे की चिंता ने करो बाप माला माल बैठा हुआ है वो सोचेगा तुमको क्या चाहिए कब चाहिए, कितना चाहिए जादा चाहिए तो ले लेगा अगर तुम्हारे पाद जादा है तो जादा है तो ले भी लेगा अगर नहीं है तो दे देगा चरिर चला जाए, खुशिन ना जाए तो ऐसे धेर सारे समानो वादिया तुमाओं को बाप दादा का याद प्यार बुड नाइट और नमस्ते हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को याद प्यार, गुड नाइट और नमस्ते, आम शंते